लकडियों की आड में ट्रक से गांजे की तसकरी के मामले में जबलपुर पुलिस ने बड़ी कारवाई को अंजाम दिया है। पुलिस ने तिलवारा धाना छेटर में एक ट्रक से 20 कुटल गांजा बरामत किया। पुलिस द्वारा बरामन किये गई गांजे की कीमत चार करोड रुपे से ज्यादा बताई जा रही है। इस कारवाई के बाद एटी जी उमेश जोंगा और एसपी तुशारकांत विद्यारती भी तिलवारा धाना पहुंचे। पुलिस अधिकारियों ने बताया की गांजे की ये बड़ी खेप 36 गड़ जगदलपूर के रास्ते जबलपूर से हर्याणा ले जाए जाने की बात सामने आई है। इस मामले में ट्रक चालक सहे दो लोगों को गिरफतार किया गया है। आगामी विधानसभा चुनाओ को मदे नजर रखकर चुनाओ आयोग और पुलिस मोख्याले के निर्देश पर जबलपूर पुलिस लगातार नशीले पदार्थों की तसकरी करने वालों के विरुद कारवाई का भियान चला रही है। इसी कड़ी में जबलपूर पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है। तिलवारा थाना चेतर में पुलिस ने एक ट्रक को जब्द कर ट्रक के केबिन और ट्रक में लोड नील गिरी की लकडियों की आड में छिपा कर रखा गया करीब 20 कुइंटल गांजा बरामत किया है। इस गांजे की कीमत 4 करोड रुपए से ज्यादा बताई जा रही है। इस भी रोजाना हाईवे पर वानों की चेकिंग कर रही है। इसी कड़ी में तिलवारा थाना पुलिस ने सूचना के आधार पर वानों की चेकिंग की। तभी एक संदिक्द ट्रक को रोका गया तब ट्रक चालक भागने लगा पुलिस ने ट्रक चालक और उसके एक साथी को पकड़ कर पूस्ताच की तो उन्होंने लकडी की आड में गांजा छिपा कर हर्याणा ले जाने की बात बताई तो एक ट्रक जो संदिक्द ट्रक को रोक के उनलोगों ने देखा फिर पूस्ताच में उनलोगों ने बताया कि हमीरपूर के रहने वाले हैं इसका नाम चालक महेश कुमार है और दुसरा उसका हेलपर कहे कि मौमद शकील है ये दोनों और इसका परिवान कहे कि 24 तारिक को वह वहां से 24 गर से लेके आके हर्याना और राजिस्तान की तरफ लेके जा रहे थे ऐसा इनका सूचना इनको बीच में इनको कबर मिलेगी या कोई और कोई इसको साहता मिलेगा जिसको ये सामान को पहुंचाने में मदद करेगा इस मामले को लेकर स्पी तुशार कांत विद्यार्थी ने बताए कि मामले में दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है उन्होंने पूछताच में उडिसा से 36 गर जगदलपूर मंडला जबलपूर होते हुए गांजा हर्याना ले जाने की बात बताई है पुलिस ने ट्रक से 20 कुइंटल गांजा जब्त किया है और मामले की जाच की जा रही है गांजे की तसकरी में और कौन लोग शामिल है इसका पता लगा कर उनके विरुद्ध भी कारवाई की जाएगी करते ढूटा गया पक्राज पक्राजम के नाम आया है जो इस विक्ती को ट्रांसपोर्ट करके ले जा रह था और ने ब्राद करए उसक्ता कारव करवाय था इन सबी कि कर लब कारवाया था इनस वी इकछाब कारवाय हैं पुलिस में ndps act की विभिन धाराओं के तैट प्रकरन दर्जकर विवेचना शुरू कर दिये